नमस्कार मित्रों। मित्रों, उमा भारती का जो स्टेटमेंट आया हुआ है लिंगायत संप्रदाय के साथ OBC को जो कंपेयर किया है और OBC को भी एक धर्म के रूप में डेवलप होने के लिए आह्वान किया है, या पहले से वो काम करती रही, वीडियो अभी वायरल हो गया, बरसों से वो लगी रही हैं कि OBC को जो है एक लिंगायत की तरह धर्म के रूप में तब्दील कर दिया जाए। तो ये लिंगायत से क्या इसकी तुलना सही है? तो लिंगायत को और OBC को, इन दोनों को समझने की ज़रूरत है कि किस तरीके से OBC को एक धर्म में वो जो है रूप में ये करना चाहती हैं। पहले तो जो OBC है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल वर्ड है, कॉन्स्टिट्यूशन द्वारा, ये धार्मिक वर्ड नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा इसको ईजाद किया गया वर्ड है। और इसके बाद ये प्रशासन में इस्तेमाल करने वाला, पार्लियामेंट में इस्तेमाल करने वाला शब्द है कि कुछ जो पिछड़े समाज के लोग हैं, अदर बैकवर्ड क्लास, वो जो है इस OBC में आते हैं। और जैसे ही अगर उनकी स्थिति अच्छी हो जाती है, या उसमें भी एक क्रीमी लेयर है जो कि OBC को का फ़ायदा उसको नहीं मिलता है, तो वो जो क्रीमी लेयर है वो उससे बाहर होगा, तो वो जो धर्म बनेगा उसमें क्रीमी लेयर की क्या स्थिति होगी, इन सब चीज़ों को तो उमा भारती जी को क्लियर करना पड़ेगा। जब धर्म ही बना रहे हैं तो हर चीज़ बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए कि भाई औरों की क्या स्थिति होगी। और एक प्रशासनिक शब्द, एक कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक शब्द जो है वो किस प्रकार धर्म का रूप ले सकता है। धर्म बिल्कुल अलग चीज़ है, आस्था का विषय है, लंबे समय में विकसित होता है, उसको ये कैसे बनाएंगे? डिफरेंट डिफरेंट सेक्ट जो है वो OBC में आज हैं, हो सकता है कल न रहें, कल नए लोग उसमें जुड़ जाएं। तो किस प्रकार का धर्म है जो पॉलिटिकल महत्वाकांक्षा से प्रेरित है, एक झुंड के रूप में पॉलिटिकल बार्गेनिंग करने की दिशा में ये प्रयास है, और वो भी उनके द्वारा जो कि भाजपा की उपाध्यक्ष रही, मध्य और हिंदुत्व का चेहरा रही। आज योगी जी हैं, कभी ये लोग हिंदुत्व के चेहरा रहे हैं, विनय कटियार, उमा भारती जी, और उनकी ये स्थिति है कि जो राम मंदिर आंदोलन विश्व हिंदू परिषद जुड़े रहे हैं, वो OBC को एक जो है धर्म बनाने की बात कर रहे हैं। OBC की धर्म बनेगा, इसका मतलब एक ईश्वर की बात करें कि एक ईश्वर उसमें हो, लिंगायत वगैरह की तरह कि एक किताब हो, एक ईश्वर हो, इस तरीके की चीज़ हो। तो क्या वो राम को छोड़ेंगी या शिव को छोड़ेंगी या बिल्कुल अलग भगवान बनाएंगे? ये और दूसरी बात कि ये लिंगायतों का अपमान है। अब लिंगायत जो है वो त्रिदेवों में से एक शिव की उपासना करते हैं। बसवन्ना जो है 12वीं शताब्दी में इसको, वैसे तो शैवमत पहले से था, लेकिन बसवन्ना ने इसको लोकप्रिय बनाया और एक सामाजिक क्रांति के रूप में उस समय लाए और समाज सुधार की ओर, पूरा भक्तिकाल समाज सुधार की ओर जुड़ा हुआ है। केवल बसवन्ना जी ही नहीं, और भी लोग यहाँ पर भी देखें, उत्तर भारत में भी जो है वो पूरा भक्ति आंदोलन जो है समाज सुधार से जुड़ा है। तो हिंदू धर्म से वो इतर नहीं है। यहाँ पर भी राम भक्त शाखा, कृष्ण भक्त शाखा और ज्ञान मार्गी शाखा, निर्गुण शाखा डेवलप हुए हैं। शैव अलग दक्षिण में भी एन एन आर और एन आर जो थे इन इनमें क्लैश हुआ, ये बात सही है, लेकिन ये सारे सनातन के ही भीतर रहे। तो त्रिदेव में से एक शिव की उपासना करते हैं लिंगायत जो है, वो शिव को लिंगायत संप्रदाय नाम ही इसलिए है क्योंकि वो शिवलिंग को शरीर पे धारण करते हैं। लिंगायत शब्द ही लिंगवंत से निकला है, भगवान शिव शिवलिंग से जिसका इसका अभिप्राय है। वीर शैव शब्द जो प्रयोग किया जाता है कि जो शिव का परम भक्त है। अब बताइए, पूरा वो भक्ति जो समय के साथ विकसित हुई बारहवीं शताब्दी से, जो पहले से थी, बसवन्ना ने बारहवीं शताब्दी के बाद और लोकप्रिय किया, दक्षिण भारत में काफ़ी लोकप्रिय, स्पेशली जो कर्नाटका में, वहाँ पर। अब उस उस धर्म से अगर OBC की तुलना की जाए तो उस धर्म का ही अपने आप में अपमान है। और खुद जो है वीर शैव और लिंगायत में मतभेद हैं। मतभेद इस दृष्टि से क्योंकि लिंगायत जो है वो निराकार शिव की उपासना करता है, एक प्रकार से अद्वैतवादी है, शिवलिंग को वो शरीर पे धारण करते हैं, उसको लेके ध्यान वगैरह करते हैं जो उनको करना है। और वीरशैव जो है साकार शिव को मानते हैं। ऊपर से जो लिंगायत है उसमें भी हायरार्की वर्ण व्यवस्था की कि ब्राह्मण है, उसमें भी हजाम बनाने, हजाम है बाल काटने वाले, उसमें भी डिफरेंट डिफरेंट वर्ग विभेद तो सब समाज में आ ही जाएगा, रहती ही है। तो उसको किस तरीके से ये मैनेज करेंगे? वो तो वो तो धर्म हो सकता है हिंदू धर्म में ही OBC भी है, एससी भी है, जनरल भी है, वो कोई कहीं पर चला जा रहा, धर्म तो एक ही है भाई, किसी कैटेगरी में सरकार उनको रख दे रही है, वो तो समझ में आती है। लेकिन उस जगह पे ये कैसे, वहाँ पर भी तो मैनेज है, वहाँ पर जो है हायरार्की उस तरीके की है। OBC जो एक सामाजिक भी नहीं कह सकते हैं, क्योंकि अभी इसमें गहराई में जाएंगे तो कितनी ऐसी OBC जाति होंगी जिनको बिल्कुल आज तक आरक्षण का कोई फ़ायदा नहीं मिला और कुछ लोग जो हैं इसका बिल्कुल मज़ा मार रहे मारते हुए मिलेंगे। फिर वो कब तक आपके साथ एडजस्ट, ये जो कह रहे हैं कई लोग कि उमा भारती भी कह रही हैं और भी लोग कि भाई जो है जातिगत जो है वो जनगणना हो, वर्णगत भी नहीं, जातिगत सही में होनी चाहिए। और जब जातिगत होगी तो ऐसी ऐसी जातियां, केवल चार पांच जातियों के नाम गिना देने से नहीं होंगे ना, बहुत सारी ऐसी जातियां हैं, सैकड़ों जातियां हैं जिनका एक व्यक्ति उनके समाज का आज तक आईएएस ऑफिसर नहीं बना है, वो भी तो अपना हक मांगेंगी। आप OBC बावन परसेंट कह के कह दें कि बावन परसेंट का हिस्सा हम लेंगे तो ऐसे नहीं चलेगा ना कुछ जातियों का। ये तो एक दबंगई का जवाब दूसरी दबंगई से हो रहा है, ऐसा नहीं, फिर उनको भी देना पड़ेगा। तो ये सब प्रश्नों का, और भी एक ऐसा व्यक्ति बताइए कि कहाँ से एक संवैधानिक शब्द को धर्म के साथ, लिंगायत वालों को तो केस कर देना चाहिए इनके ऊपर, उनकी धार्मिक भावना को इन लोगों ने इन, इन्होंने छेड़ा है। एक धर्म की तुलना जो है एक संवैधानिक शब्द से किस प्रकार की जा सकती है, और वो भी लिंगायत उस समय डेमोक्रेसी नहीं थी, लोकतंत्र नहीं था, पॉलिटिकली बार्गेनिंग करने के लिए वो समाज सुधार नहीं हो रहा था, न धार्मिक आंदोलन बना हुआ था। वो अलग बात है कि इनकी संख्या सत्रह अठारह प्रतिशत कर्नाटका में है, जब जनसंख्या इनकी अच्छी खासी है तो इनका राजनीतिक प्रभाव है।
राजनीतिक प्रभाव जनसंख्या की वजह से है, ना कि धर्म की वजह से। अब ये OBC का ऑलरेडी जनसंख्या की वजह से इनका एक प्रभाव है, अब इसको ये धर्म का रूप देंगे तो हिंदू धर्म से निकलेगा ही तो धीरे धीरे, नहीं भी निकलता है तो एक प्लेटफॉर्म तैयार हो जाती है। उस प्लेटफॉर्म के द्वारा राजा राम मोहन राय ने और दूसरों ने जो भी सुधार आंदोलन केशव चंद्र सेन ने किया, उस वो एक प्लेटफॉर्म बना ईसाईकरण के दिशा में, और यही सभी लोग प्लेटफॉर्म बना रहे हैं ईसाईकरण की दिशा में। और उमा भारती जैसे लोग जिसको मुख्यमंत्री से लेके जो है केंद्र में मंत्री तक रहीं, भारत भारतीय जनता पार्टी के उपाध्यक्ष रहीं, फायर ब्रांड लीडर रहीं, और वो जब भीतर से ऐसे हैं तो जरा सोचिए कि औरों की क्या स्थिति होगी। सब जगह यही स्थिति बड़ी पड़ी है, भीतर में ये सब एक होकर इस तरीके से हिंदू धर्म की जड़ें खोद रहे हैं। जो सत्ता का इतना सुख भोगा है पहले, उसकी यही स्थिति है। जिसने सत्ता का इतना सुख भोगा वो आज इस तरीके से हिंदू धर्म को लड़ा रहा है। और लिंगायत से इसकी तुलना, इतने पावन धर्म पवित्र धर्म से तुलना, OBC, मैं OBC की निंदा नहीं कर रहा, OBC general SC ST ये संवैधानिक कैटेगरी है। आप जनरल को भी कह दीजिए कि जनरल को एक धर्म बना दो, क्यों बना दे भैया? आपके बनाए धर्म चलेंगे क्या? ये धर्म कहाँ से हो गया? और बहुतों ने कोशिश की। फिलॉसफी जब आप पढ़ते हैं तो देखते हैं कि बड़ा ही पश्चिमी दार्शनिक चाह रहे थे कि दुनिया का एक धर्म हो जाए, बड़ी कोशिश की है, दस लोग पंद्रह लोग मिलके, वो दस लोग तक ही सीमित रह गई। दीन इलाही अकबर ने भी चलाया और वो दस लोगों तक ही मुश्किल से सीमित रह गई होंगी। नेहरू साइंटिफिक टेम्परामेंट की बात कर रहे थे और बिल्कुल एक नया धर्म चाह रहे थे कि साइंटिफिक धर्म आ जाए। कौन सा साइंटिफिक धर्म उनका आ गया? मूल धर्म को ही लोग फॉलो करते रह गए। विवेकानंद से लेके महात्मा गांधी, इन लोगों को नव्य वेदांती माना जाता रहा है। ठीक है, तो नव्य वेदांती भी वेदांत की ही नई व्याख्या कर रहे हैं, नया कुछ ये भी नहीं कर पा रहे हैं लोग। लेकिन फिर से अगर देखें तो विवेकानंद जी तो ग्रेट थे, लेकिन आज रामकृष्ण मिशन क्या कर रहा है? जैसे ही हम अपने धर्म से इतर कुछ और करने, प्रयोग करने की कोशिश करने लग जाते हैं, सेकुलर जैसे ही बनने लग जाते हैं, वैसे ही पराभव आ जाता है। एर्नाकुलम में जो रामकृष्ण मिशन का जो मठ है, छः सात साल पहले की बात है, वहाँ सिर्फ एक हिंदू बच्चा वहाँ पढ़ रहा था। बताइए कि काहे के लिए गर्व से कहो हिंदू जिन्होंने कहा था, उनके रामकृष्ण मिशन में एक बच्चा हिंदू हो सकता है आज वो भी नहीं हो, पास करके निकल गया हो, दूसरे लोग उसमें हो। तो वैसी स्कूल वैसी संस्थाएं क्या करेंगे जब हिंदू ही नहीं बचेंगे? और हिंदुओं द्वारा आरंभ की हुई, क्या विवेकानंद जी का यही मिशन था कि भैया हिंदू लुप्त होते चले जाएं ए, ए, एक एक राज्य में इस तरीके से? और यही लोग ये उमा भारती जैसे लोग कर रहे हैं। विवेकानंद जी का गलती नहीं है, लेकिन बाद में जो रामकृष्ण मिशन का नेतृत्व जिनके हाथों में था वैसी स्थिति थी। अब बंगाल में कोर्ट में यही तो कहा था ना कि हम अलग धर्म है, रामकृष्ण मिशन भी तो यही कह रहा था कि हम अलग धर्म है। जो विवेकानंद जी कह रहे हैं गर्व से कहो हम हिंदू हैं, वो वहाँ पे ही अपने आप को अल्पसंख्यक की दर्जा चाह रहे थे कोर्ट में कि हमें फैसिलिटेट किया जाए, कि हमको भी सिखों की तरह, मुस्लिमों की तरह, ईसाइयों की तरह जो है वो फ़ायदा मिल सके। अब बताइए कि ये स्थिति हो गई है हिंदुओं की, उसके पीछे वजह कौन है? ऐसे ही लोग, राजा राम मोहन राय जैसे लोग जिन्होंने ऐसी भूमिका बनाई, ईसाईकरण हुआ। और उमा भारती लोग भीतर से शरद, हम लोग सोच रहे हैं भाजपा वाले हैं, भीतर से शरद यादव, नीतीश जी सबके साथ मिलकर गठजोड़। शरद यादव तो बहुत बड़ा, मतलब एक वार्ड का चुनाव नहीं जीत सकते अपनी कैपेबिलिटी से, और केवल यही साठ गांठ जोड़ तोड़ जाति जाति करके जो है वो इतने इतने सत्ता का सुख भोगते रहें। उनकी तुलना में तो नीतीश जी बेचारे डेवलपमेंट कुछ कर रहे हैं। और उमा भारती जो ताज्जुब है कि हिंदुत्व के ब्रांड एम्बेसडर जो है, हम लोग इनको पूज रहे हैं बरसों से, सत्ता का सुख इनको दिया गया, और उसके बाद ये आज जो है हिंदुओं को तोड़ने का महापाप कर रही हैं। ब्यूरोक्रेट्स के बारे में तो जो कही उस पर भी क्रिटिसाइज केवल ब्यूरोक्रेसी लॉबी से हो रही है और ब्यूरोक्रेट्स को लेकर विवादास्पद बयान बोले जा रहे हैं, लेकिन जो इतना बड़ा लिंगायत और OBC की तुलना इन्होंने कर दी, OBC को लिंगायत के रूप में, धर्म के रूप में स्थापित करने की बात कर दी, इस पर बात ही नहीं हो रही है। इसके ऊपर तो इनके ऊपर एफआईआर होना चाहिए। स्पेशली लिंगायत समाज के लोगों को जो है वो अपने धर्म का अपमान के विषय में इनको कोर्ट में खींचना चाहिए। ये बहुत ही गलत है, बहुत ही अधार्मिक कृत्य है। और क्या है हिंदुओं का, देखिए कि जैसे जैसे उम्र इनकी बढ़ती है सब इन लोगों के जो है नकाब उतरते चले जाते हैं। यही हिंदुत्व है। एक एक को देखते जाइए, ऐसे ही नकाब उतरते जाएंगे, टूटेंगे सारे भरम धीरे धीरे। जब दूसरे धर्म के लोग जब बूढ़े होने लगते हैं, आप क्रिकेट के प्लेयर्स को देखिए पाकिस्तान का, उसे बड़े बड़े दाढ़ी रखने लग जाते हैं, धर्म के प्रति कट्टर हो जाते हैं, और चाहे वो ईसाई हो, लेकिन हिंदू जो है वो जैसे जैसे उम्र बढ़ने लगती है वो सठियाने लगता है। वो वो जैसे जैसे वृद्धावस्था की अवस्था आती है, पता नहीं उसके भीतर से क्या विक्षिप्तता उसके भीतर से निकलने लग जाती है। केवल उमा भारती की बात नहीं है, अनेकों का है। किस किस का नाम लीजिएगा, उठाइए देखिए, सब सठियाना शुरू हो गए। अरुण शौरी जी को क्या हो गया था? तो यही स्थिति है इन लोगों की। अब ऐसी स्थिति रहेगी तो इन लोगों को लीगल, जब तक इनके ऊपर कार्रवाई नहीं होगी ये करते ही रहेंगे। इनके ऊपर लीगल एक्शन लेना ही चाहिए और लिंगायत संप्रदाय को तो बिल्कुल लेना चाहिए। शिव का अपमान है ये। ये अलग धर्म जो है ठीक है, वो भी अलग धर्म के लिए माहौल बनाना चाह रहे हैं। लिंगायत भी इसमें दो राय नहीं कि वो फैसिलिटी लेना चाह रहा है जो अल्पसंख्यक का है, उसके लिए वो भी वो कर रहे हैं। लेकिन OBC को धर्म बता देना, एक धर्म के रूप में स्थापित करने की बात, और लिंगायत जैसा, ये एक पाप है, ये गलत है, ये लिंगायत संप्रदाय, ये शिव का अपमान है और इसके खिलाफ जो है उनको कोर्ट में जाना चाहिए। अगर वो नहीं जा रहे हैं तो वो भी शिव का अपमान करने में, वो पाप में भागी हैं। बस मुझे बस यही कहना था और आप लोग आप आगे विचार कीजिए कि क्या करना है। हर हर महादेव।